यार आप खुद से broadband recharge कैसे कर सकते हो? आप जब नया broadband कनेक्शन लोगे तब आपको एक आईडी मिल जाएगा। जिन लोग broadband कनेक्शन करने के लिए आएंगे उन लोग आपको एक आईडी दे देंगे। उसका बाद आप खुद से भी broadband recharge कर सकते हो, नहीं तो जिन लोग कनेक्शन करने के लिए आए थे उन लोग कर देंगे। वो भी आप कैसे broadband recharge कर सकते हो? आपको जो आईडी दिया गया था और आईडी नहीं मिला था तो रिचार्ज ख़त्म होने का एक दो दिन पहले आपको आईडी मिल जाएगा मैसेज में। यहाँ पे मेरा रिचार्ज ख़त्म होने का एक दिन पहले मुझे आईडी मिल गया था। यहाँ पे देख लो, डियर सब्सक्राइबर, मेरा आईडी लिखा हुआ है, your Bittel broadband renewal is due tomorrow, team Bittel. Team Bittel का तरफ से मुझे एसएमएस मिला है, जो मैसेज मिला है आपका सब्सक्रिप्शन ख़त्म हो जाएगा। और ये आईडी जब लोकल ऑपरेटर कनेक्शन करने के लिए आए थे मुझे पहले ही दे दिए थे, तो इस आईडी को मैं कॉपी कर लेता हूँ। और एक लिंक भी आपको लोकल ऑपरेटर दिया होगा पहले, और नहीं दिया है तो मेरा डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक पे चला जाओ। दूसरा broadband में किसी भी प्लेटफॉर्म में जाके रिचार्ज कर सकते हो, अमेजोन, PhonePe और भी बहुत सारा प्लेटफॉर्म से। लेकिन Bittel का broadband ले रहे हो तो आपको Bittel का वेबसाइट में जाकर रिचार्ज करना पड़ेगा। तो Bittel का वेबसाइट में आ गया हूँ, वो भी मैं जो क्लाइंट कोड कॉपी करके लेके आया हूँ यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ। और यहाँ पे जो कैप्चर कोड शो हो रहा है यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ। और कैप्चर कोड को डालने के बाद लॉगिन में क्लिक कर रहा हूँ, वो भी यहाँ पे मेरा कस्टमर इन्फॉर्म आ चुका है। यहाँ पे मेरा क्लाइंट आईडी है, उसका बाद मेरा नाम है, उसका बाद मेरा एड्रेस है और उसका बाद मेरा phone number. Please check all the information before processing. तो मैं चेक कर लिया हूँ, अभी प्रोसेड में क्लिक कर रहा हूँ क्योंकि मेरा नाम और मेरा मोबाइल नंबर है और क्लाइंट कोड भी मेरा है। वो भी आपका पेमेंट सिस्टम आ जाएगा, provider Bittel communication private limited, accounts at the rate Bittel dot co dot in, Bittel का एड्रेस है। उसके बाद क्लाइंट, मेरा नाम लिखा हुआ है, मेरा फ़ोन नंबर है, उसके बाद मेरा एड्रेस है, उसके बाद पीरियड्स है। और यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो एक महीने का रिचार्ज करोगे क्या दो महीने का, दो महीने का रिचार्ज करोगे तो आप 400 रिचार्ज करते तो 800 रिचार्ज करना पड़ेगा। मैं 400 बता रहा हूँ लेकिन 400 नहीं है, 475 रुपीज़ का रिचार्ज करता हूँ जो 50 Mbps का स्पीड है। तो मैं एक रिचार्ज यहाँ पे डाल रहा हूँ क्योंकि मैं 30 दिन का रिचार्ज कर रहा हूँ। आप तीन रिचार्ज करेंगे तो 90 दिन का रिचार्ज करेंगे। तो उसके बाद सर्विस यहाँ पे लिखा हुआ है Bittel 50 Mbps का जो प्लान है 475 रुपीज़ का। उसके बाद मैं नीचे का तरफ जा रहा हूँ और नीचे का तरफ जाने के बाद यहाँ पे सर्विस Bittel 50 Mbps, उसके बाद पीरियड यहाँ पे लिखा हुआ है कितना तारीख से कितना तारीख तक ये प्लान मतलब एक्टिव रहेगा। तो यहाँ पे देख लो 24/9/2023 से 23/10/2023 तक ये प्लान 30 देने के लिए एक्टिव रहेगा। टोटल 475, क्योंकि 30 दिन का 475 है जो 50 Mbps का प्लान में Bittel का। वो भी क्या कर रहा हूँ यहाँ पे पे में क्लिक कर रहा हूँ।
वो भी आता है आप प्लान कैसे चेंज कर सकते हैं। आप प्लान चेंज नहीं कर सकते हैं यहाँ पे। हाँ, आप प्लान चेंज कर सकते हैं, आप कस्टमर केयर को कॉल करके पता लगा सकते हैं, शायद कस्टमर केयर से चेंज कर देंगे। कस्टमर केयर का नंबर भी मैं दे दूंगा, आप लोग मुझे इंस्टा में पूछ सकते हैं और उससे आप प्लान चेंज कर सकते हैं, क्या प्लान लेना चाहते हैं पूछ भी सकते हैं और जानकारी लेने के बाद चेंज भी कर सकते हैं। आप चाहते हैं 475 का प्लान लेना क्योंकि ये बहुत ही लो है और अच्छा खासा इंटरनेट स्पीड मिल जाता है। मैं आप लोग को दिखाऊंगा, अभी मैं फ़ोन से रिचार्ज कर रहा हूँ और मैं मेरा सिस्टम में दिखाऊंगा कितना इंटरनेट स्पीड आ रहा है, क्योंकि मेरा डायरेक्ट केबल कनेक्शन है सिस्टम का साथ। रिचार्ज करने के लिए यहाँ पे एग्री पे में क्लिक करना होगा, उसके बाद यहाँ पे पे में क्लिक करना, वो भी यहाँ पे input your data. First time आप रिचार्ज कर रहे हो तो आपको पूरा यहाँ पे फिलअप करना होगा। अपना नाम डाल देना, उसके बाद अपना फ़ोन नंबर डाल देना, उसके बाद अपना ईमेल आईडी डाल देना और आपका कंट्री सेलेक्ट करना, आपका सिटी सेलेक्ट करना, आपका जिप कोड सेलेक्ट करना। जब ओके करके आप फर्स्ट टाइम रिचार्ज कर लोगे, जब सेकेंड टाइम एक महीने बाद रिचार्ज करने के लिए आओगे, सारा भरा हुआ यहाँ पे रहेगा। मैं मेरा ईमेल आईडी, सिटी और जिप कोड डाल दिया क्योंकि यहाँ पे गलत लिखा हुआ था। उसके बाद ओके में क्लिक कर रहा हूँ। यार you sure you want to pay, yes में क्लिक करना है। हाँ मैं पे करना चाहता हूँ। वो भी इतना सारा ऑप्शन चलाएगा। आप कौन सा ऑप्शन से पे करना चाहते हो? कार्ड का ऑप्शन चलाएगा, नेट बैंकिंग का, यूपीआई का, वॉलेट का और पे लेटर का। आप किससे पे करना चाहते हो? मैं यूपीआई से पे करना चाहता हूँ, इसलिए यूपीआई में क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे यूपीआई आईडी डाल रहा हूँ। आप किसी भी यूपीआई आईडी डाल सकते हो, भीम का, पेटीएम का, PhonePe, गूगल पे एंड मतलब किसी भी यूपीआई आईडी डाल लो। और डालने के बाद पे नाउ में क्लिक कर रहा हूँ, वो भी यहाँ पे वेरीफाई ले रहा है और चला गया है वहाँ पे। आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन आ जाएगा ऊपर में, नहीं तो आप जिस भी एप्लीकेशन का यूपीआई आईडी डाला उस एप्लीकेशन का अंदर चला जाना है। अंदर जाने के बाद एक नोटिफिकेशन आपको मिल गया है, नहीं तो ऊपर में नोटिफिकेशन मिला होगा। यहाँ पे मैं पे में क्लिक कर रहा हूँ और पे में क्लिक करके यहाँ पे पे में क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं पिन डाल दिया हूँ, वो भी यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है। यहाँ पे मेरा पे हो चुका है, पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, देख लो। और जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ, आपका जब रिचार्ज खत्म हो जाएगा, यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन आ जाएगा, साइन इन का। यहाँ पे मैं जा रहा हूँ और यहाँ पे देख लो साइन इन का ऑप्शन आ जाएगा रिचार्ज खत्म होने के बाद। ऐसा इंटरफेस मेरा रिचार्ज कर दिया हूँ, मेरा कनेक्ट हो गया है। और जहाँ से मैं रिक्वेस्ट भेजा था रिचार्ज करने के लिए, वहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है।
और मैं मेरा सिस्टम में आ चुका हूँ, ओखला में आ चुका हूँ speed test करने के लिए, क्योंकि मेरा सिस्टम का साथ लैन केबल कनेक्ट है केट सिक्स। यहाँ पे मैं गो में क्लिक कर रहा हूँ तो कितना स्पीड है चेक कर लेते हैं। फर्स्ट डाउनलोड स्पीड चेक करते हैं, देख लो 80 तक ले गया, लेकिन कितना है वो भी डाउन आ रहा है। और वो भी डाउनलोड स्पीड चेक हो चुका है, 51.71 डाउनलोड स्पीड है और अपलोड स्पीड यहाँ पे चेक हो रहा है।
और अपलोड स्पीड यहाँ पे 52.04 है। काफ़ी अच्छा है 50 Mbps का प्लान में काफ़ी अच्छा मिल जाता है डाउनलोड स्पीड और अपलोड स्पीड।
वो भी मैं फ़ोन में जो WiFi कनेक्ट किया हूँ इसका स्पीड मैं दिखा रहा हूँ। गो में क्लिक किया और वो भी डाउनलोड स्पीड चेक कर रहे हैं। डाउनलोड स्पीड 52 है और अपलोड स्पीड देख सकते हो वो भी चेक हो रहा है। डाउनलोड स्पीड 52.2 और अपलोड स्पीड 55.5। काफ़ी अच्छा स्पीड मिल जाता है 50 Mbps का प्लान में, तो 50 Mbps से ज़्यादा है। वो भी आता है आप खुद से रिचार्ज कैसे करेंगे। आपका जो लोकल प्रोवाइडर है आपको वेबसाइट का लिंक दे देगा, उस वेबसाइट में जाके आप रिचार्ज कर सकते हो। नहीं तो मेरा डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, इस वेबसाइट में भी जाके रिचार्ज कर सकते हो। Bittel का वेबसाइट है। और आपको Bittel का कस्टमर केयर का नंबर चाहिए तो यार इंस्टा में पूछना, मैं आप लोग को दे दूंगा Bittel का कस्टमर केयर का नंबर। Bittel का कस्टमर केयर का नंबर मेरे पास है क्योंकि मेरा घर गाँव का टाइप में है और जो प्रॉब्लम होता है कुछ भी कस्टमर केयर से जानकारी ले लेता हूँ। और प्लान चेंज करने का बारे में बताऊँ तो आप कस्टमर केयर से बात करके जानकारी ले सकते हो और आपका लोकल प्रोवाइडर को बता सकते हो। जितना भी प्लान का बारे में आप लोग को जानकारी दे देंगे। आप जो भी प्लान लेना चाहते हो उस प्लान को सेट कर देंगे। आप खुद से इस वेबसाइट से सेट नहीं कर सकते हो, शायद कोई अलग वेबसाइट होगा Bittel का, तो वहाँ पे सेट करने का ऑप्शन होगा। कौन सा वेबसाइट है या नहीं है मुझे पता नहीं है, इसलिए आप लोकल प्रोवाइडर से जानकारी लेके प्लान चेंज करा सकते हो। और आप रिचार्ज करने के टाइम पिन गलत डाल दिए हैं, क्या आप रिचार्ज करने जाकर बैक कर दिए हैं, तो दोबारा से 15 मिनट बाद आप रिचार्ज कर सकते हैं, तुरंत आप रिचार्ज नहीं कर पाएंगे। और आप जितना बार जाके बैक चलाएंगे, क्या पिन गलत डालेंगे तो उतना बार 15 मिनट करके टाइम लगेगा। और ये वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी यूजफुल होगा तो वीडियो को लाइक कर लेना, डिस्क्रिप्शन में इंस्टा का फेसबुक का लिंक है जरूर फॉलो कर लेना। आगे किसी और यूजफुल वीडियो के साथ फिर मिलेंगे।